Good morning. Today we are discussing on grassland of world. विश्व के जितने भी घास के मैदान हैं उसके बारे में आज हम आपको बतला रहे हैं। और यह ग्रासलैंड जो है, आपको grassland, what is grassland, grassland क्या है, where it is situated and how much types of grassland and what is the properties of grassland we are discussing today. मैं आपको बतलाना चाह रहा हूं कि ग्रासलैंड क्या है। तो grassland are areas where the vegetation is dominated by grass, however sedge and rush families can also be present. Actually यहाँ पर ऐसा है कि ग्रासलैंड वैसे क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ पर आपको मुख्य रूप से वो उसकी प्रधानता होती है छोटे छोटे घास का, और उसके अलावे लेकिन उसके साथ सेज भी होते हैं, पाए जाते हैं, आपको रस भी पाए जाते हैं। इसको ध्यान देंगे आपको। और एक्चुअली क्या है, it is present in between forest and desert. यह जो है सो फॉरेस्ट और डिजर्ट के बीच में यह पाए जाते हैं। And it is transitional landscape, means transitional landscape is those type of landscape which is situated in between forest and deserts. तो यहाँ पर है ट्रांजिशनल लैंडस्केप, वैसे एरिया है जहाँ पर आपको फॉरेस्ट है, जंगल है और इधर डिजर्ट है, इसके बीच में आपको ग्रासलैंड्स होते हैं। और फॉरेस्ट का अंतिम रूप ग्रासलैंड है और डिजर्ट का ग्रासलैंड का अंतिम रूप जो है सो डिजर्ट है। तो यह इस दोनों के बीच में आपको पाया जाता है। जैसे आपको मैं बतला रहा हूँ, यहाँ फॉरेस्ट है, आप थोड़ा सा समझेंगे, यहाँ फॉरेस्ट है, इसके बाद क्या है, ग्रासलैंड है, ग्रासलैंड है और यहाँ पर डिजर्ट है। तो यह जो ट्रांजिशनल, इसका अंत जो है ट्रांजिशनल फेज है, ग्रासलैंड है, और ग्रासलैंड का एंड जो है डिजर्ट है। तो यह दोनों के बीच में पाए जाने वाले क्षेत्र को हम ग्रासलैंड कहते हैं। इसको आप ध्यान देंगे। जैसे मैं आपको कई एग्जाम्पल बतलाने चाह रहा हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे कि यह जो क्षेत्र है आपका, जहाँ से इक्वेटर गुजरता है, यह कांगो का क्षेत्र है। यह जो है कांगो का क्षेत्र है, जिसको आजकल हम लोग जैरे देश कहते हैं। कांगो नदी बहती है और यहाँ पर काफ़ी वर्षा होती है, और इस वर्षा के कारण यहाँ क्या है, पूरे के पूरे इस एरिया में आपको बहुत अधिक ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट हैं। स्वाभाविक है यहाँ ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है और यहाँ पर क्या है आपको नामीब डिजर्ट है, यहाँ पर कालाहारी डिजर्ट है। तो आपको यहाँ पर कालाहारी डिजर्ट है, यहाँ पर देखेंगे यह कालाहारी डिजर्ट है और यहाँ पर आप देखेंगे कांगो का क्षेत्र जो है, जायरे का जो क्षेत्र है, जो कांगो नदी गुजरती है, ये आपको ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है। तो इस दोनों के बीच में यह जो वेल्ड्स आपका ग्रासलैंड है। तो इसको आप लोग समझ गए होंगे। मैं आपको बतला रहा हूँ यह कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। तो आपको यह ग्रासलैंड है, एक ही जगह नहीं पाए जाते हैं, वह अंटार्कटिका में नहीं पाए जाते हैं। It is present in all the continent except Antarctica. यह अंटार्कटिका के छोड़ के सभी कंटिनेंट में यह पाए जाते हैं, इसको ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट मैं आपको आ रहा हूँ how much types of grassland. There are two types of grassland, one is tropical grassland and second one is temperate grassland. Tropical grassland is also called savanna grassland, which is also called subtropical prairie, and second one is temperate grassland, which is also called steppe and shrublands. It is also called shrublands as well as steppe. यहाँ पर मैं आपको बतला रहा हूँ ट्रॉपिकल ग्रासलैंड जो है, जिसको हम सवाना कहते हैं और उसको हम सब ट्रॉपिकल प्रेरी के रूप में भी जानते हैं, और दूसरा टेम्परेट ग्रासलैंड को हम श्रबलैंड्स भी कहते हैं और इसको स्टेपी भी कहते हैं। इसको ध्यान रखेंगे। तो आपको इस ट्रॉपिकल का एक और बहुत बड़ा नाम है जो परीक्षाओं में आपको पूछे जाते हैं, जो वह है बिग गेम कंट्री। ट्रॉपिकल जो ग्रासलैंड है उसको बिग गेम कंट्री कहते हैं। Why it is called big game country? Because it contains herbivore as well as carnivore. यह ऐसे ट्रॉपिकल ग्रासलैंड है which contains both a large amount of carnivore animals and herbivore animals. Carnivore animals वह एनिमल है जो आपको छोटे छोटे जो एनिमल हैं उसको खाते हैं, जैसे टाइगर, पैंथर, चीता, आपको लायन, these are carnivores. और डियर, Rabbit, goat, these are herbivore because it totally depends upon grass. तो यह जो है आपको हर्बीवोर और कार्निवोर को बिग अमाउंट में रखते हैं, इसीलिए इसको हम लोग बिग गेम कंट्री कहते हैं। इसका एक और नाम है जो परीक्षाओं में बहुत पूछा जाता है, आप ध्यान रखेंगे, big game country, it is also called big game country. And here temperate grassland is also called bread basket of the world, bread basket of the world, because it produces a huge amount of wheat production. यह जो है बहुत ज़्यादा आपका व्हीट का प्रोडक्शन, मेज़ का प्रोडक्शन यह देता है, इसीलिए it is also called bread basket of the world. यह अनाज भंडार गृह या अनाज प्रोडक्शन क्षेत्र का यह एक बहुत बड़ा भंडार क्षेत्र है, इसीलिए इसको bread basket of the world कहा जाता है। मीन्स आपको ब्रेड की टोकरी जो अनाज से भरा हुआ है वह विश्व का कहा जाता है। इसको ध्यान में रखेंगे, या दोनों क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, इसलिए आप इसको ध्यान रखेंगे। मैं आपको बतला रहा हूं और विशेष करके प्रेरी के लिए यह टर्म आया है bread basket of the world, because it produces a huge amount of wheat production which prepares bread. यह आपको रोटी बनाने में, पाव रोटी बनाने में इसका उपयोग होता है, इसीलिए इसको हम कहते हैं bread basket of the world. अब हम आते हैं how much types of tropical grassland. तो these are the six types of grassland. First one is savanna. Savanna grassland जो है इसको हम लोग वैसे भी आपको जानते हैं कि सवाना ग्रासलैंड जो है सो आपको ईस्ट अफ्रीका में, ऑस्ट्रेलिया में, म्यांमार में, थाईलैंड में एंड साउथ अमेरिका में यह पाए जाते हैं। It is generally found in East Africa, Australia, Myanmar, Thailand and South America. इसको ध्यान रखेंगे savanna, because it is also called savanna. Next आते हैं campos. Campos which is located in Brazil. Brazil, here it is campos. आप देख रहे हैं यहाँ पर कैम्पोस है जो आपको यहाँ पर आपको पाया जाता है ब्राज़ील में। नेक्स्ट है लाओनेस। लाओनेस जो है आपको यहाँ पर इसका लोकेशन है, आप देख रहे हैं लाओनेस जो आपको ओरिनोको बेसिन जो वेनेजुला और कोलंबिया का क्षेत्र है वहाँ पर यह पाया जाता है। अब हम आते हैं सेराडोस, जो आपको सेराडोस जो है मुख्य रूप से ब्राज़ील और के क्षेत्रों में यह पाया जाता है। नेक्स्ट है आपको ग्रैंड चेको, जिसको ड्राई चेको कहते हैं। यह जो ड्राई चेको और ग्रैंड चेको है यह इस एरिया में पाए जाते हैं। यह क्षेत्र है eastern Bolivia, western Paraguay, northern Argentina and a portion of Brazilian states. या इतने दूर के क्षेत्रों में यह पाए जाते हैं। Gran Chaco which is also called dry Chaco, इसको ध्यान में आप रखेंगे। नेक्स्ट है Selvas, which is situated here. It is present in the southern portion of the Mexico. यह मैक्सिको के southern portion, Mexico here it is Mexico, and यह मैक्सिको के साउदर्न पोर्शन में पाया जाता है। So it is called Selvas. वैसे भी आप ध्यान रखेंगे साउथ इसमें एस है और सेल्वास में एस है, ध्यान रखिएगा southern portion of the Mexico, तो आपको याद हो जाएगा। अब हम आते हैं कि how much types of temperate grasslands. So there are 9 types of temperate grasslands. Temperate grasslands is also called steppe, उसको स्टेपी भी हम लोग कहते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण है कैंटरबरी। कैंटरबरी जो है आपको न्यूजीलैंड के क्षेत्रों में पाया जाता है। मैं आपको यहाँ बतलाना चाह रहा हूँ कि कैंटरबरी जो है यहाँ पर है, आप देख रहे हैं कैंटरबरी ग्रासलैंड है, न्यूजीलैंड में है। और यह जो है मुख्य रूप से आपको न्यूजीलैंड के क्षेत्रों में यह पाया जाता है कैंटरबरी। तो कैंटरबरी जो न्यूजीलैंड के क्षेत्रों में पाया जाता है, इसकी इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या है उसको थोड़ा सा हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पर मैरिनो सीप पाया जाता है। यह merino sheep which is high quality which yields high quality of wool. तो यह जो है बहुत अच्छे तरह के ऊल का प्रोडक्शन करते हैं। और यहाँ पर कैटल रेयरिंग होती है, मीन्स पशुपालन का काम खूब होता है। और क्यों होता है पशुपालन? तो पशुपालन का काम करने का दो ही मकसद है, एक जो है मिल्क प्रोडक्शन में और दूसरा है मीट प्रोडक्शन में। एम से मिल्क और एम से मीट प्रोडक्शन। तो यहाँ पर बहुत अधिक मीट और मिल मिल्क जो है प्रोडक्शन होता है कैंटरबरी में। नेक्स्ट है रेंजलैंड्स, जो rangelands which is present in New Zealand as well as Australia. Here we are locating rangelands जो यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में भी है, और रेंजलैंड्स यहाँ पर आपको यहाँ पर भी न्यूजीलैंड्स में भी पाए जाते हैं। तो यह जो क्षेत्र है आपका, यह न्यूजीलैंड का क्षेत्र है। आप मैं लिख देता हूँ न्यूजीलैंड्स, और ये तो आप जान ही रहे हैं ऑस्ट्रेलिया है। तो यह जो है आपका, ये ऑस्ट्रेलिया में भी रेंजलैंड्स पाए जाते हैं, न्यूजीलैंड्स में भी यह रेंजलैंड्स ग्रास पाए जाते हैं, इसको आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट मैं आ रहा हूँ आपको मुख्य रूप से डाउन में। तो डाउन भी जो आपका लोकली जो ऑस्ट्रेलिया के ग्रासलैंड को डाउन कहा जाता है, वह मुर्रे, डार्लिंग मुर्रे आपको, और डार्लिंग जो है नदी है और उस नदी के जो क्षेत्र है उसी में मुख्य रूप से पाया जाता है। यहाँ पर यह डाउन है और यह जो है यहाँ पर भी आपको बहुत अधिक प्रोडक्शन होता है, विशेष कर करके आपको मिटकेल ग्रासेज यहाँ पर पाए जाते हैं। या मिटकेल ग्रासेज पाने से यहाँ कल्टीवेशन खूब होता है, व्हीट का प्रोडक्शन भी होता है, साथ साथ आपको मिल्क और मीट का प्रोडक्शन होता है, क्योंकि कैटल रेयरिंग भी खूब होती है और मैरिनो शिप भी पाए जाते हैं, जिसके चलते वूल प्रोडक्शन होता है। तो यहाँ पर यह जो आपका डाउन क्षेत्र है उसमें विशेष कर करके आपको यह जो है आपका व्हीट का कल्टीवेशन भी खूब होता है। अब मैं आ रहा हूँ पंपास। पंपास जो है आपका अर्जेंटीना में पाया जाता है। यहाँ पर एक विशेष तरह की घास पाई जाती है जिसको हम अल्फा अल्फा ग्रासेस कहते हैं। Alfalfa grasses is very nutritive, या बहुत ही स्वादिष्ट के साथ साथ पौष्टिक भी है। तो वह जो है जिसके चलते रैंसिंग होता है, कैटल रेयरिंग होता है, व्हीट कल्टीवेशन भी खूब मात्रा में होता है। तो यहाँ से मीट का एक्सपोर्ट होता है, मिल्क का भी एक्सपोर्ट होता है, इसको आप ध्यान रखेंगे। आपको मैं बतला रहा हूँ वह पंपास कहाँ है, तो आप देख रहे हैं यह पंपास है, अर्जेंटीना का क्षेत्र है। और तो आप समझ ही गए होंगे कि यह जो क्षेत्र है यहाँ पर बहुत अधिक मिल्क और मीट का प्रोडक्शन के साथ साथ व्हीट का कल्टीवेशन मीन्स गेहूं का उत्पादन भी खूब होता है, इसको आप ध्यान रखेंगे। मैं अब आ रहा हूँ, अब आपके पास आ रहा हूँ, वह है आपको पुस्टाज, पुस्टाज जो है हंगरी में पाया जाता है, या पुस्टाज ग्रासलैंड्स है, हंगरी में पाए जाते हैं। और यहाँ पर एक्चुअली क्या है, हंगरी में ब्लैक सॉइल पाए जाते हैं, जिसके चलते बहुत ज़्यादा व्हीट का प्रोडक्शन होता है, गेहूं का प्रोडक्शन होता है। हंगरी का जो आपको लोकेशन है मैं आपको दिखा रहा हूँ, यह हंगरी का लोकेशन आपको यहाँ पर है। तो यह जो है आपको पुस्टाज है, पुस्टाज है, तो यह पुस्टाज यहाँ पर पाए जाते हैं। अब हम आते हैं आपको स्टेपी का। यह पूरा क्षेत्र जो है यूक्रेन से लेकर के आपको गोबी मरुस्थल तक यह पूरा फैला हुआ है आपका। यह रशिया का भी कुछ बेल्ट है और तजाकिस्तान, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान से यूक्रेन, ये सभी का जो क्षेत्र है यह पूरा क्षेत्र कवर करता है। इसको स्टेपी कहा जाता है। टेम्परेट को हम स्टेपी के नाम से भी जानते हैं, लेकिन यहाँ के स्टेपी को स्टेपी ही कहा जाता है। लेकिन यहाँ के स्टेपी प्रेरी को हम क्या कहते हैं, यहाँ के स्टेपी को प्रेरी कहते हैं अमेरिका का, तो इसको ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं स्टेपी जो है यूरोप और नॉर्थ एशिया में पाया जाता है, मीन्स यूरेशिया का क्षेत्र है। यूरोप और एशिया को मिलाकर के एशिया यूरेशिया कहा जाता है। यूराल पर्वत यहाँ आपका लोकेटेड है। यह यूराल पर्वत जो है आपको यहाँ पर आपको डिफ्रेंशिएट करता है। इधर यूरोप हो गया वेस्टर्न पार्ट में, ईस्टर्न पार्ट में आपका एशिया का है। अब मैं आता हूँ टैगा है। टैगा जो आपका ये सब जो क्षेत्र है आपका टैगा का क्षेत्र है, इसको ध्यान रखिए। नॉर्दर्न यूरेशिया का क्षेत्र है जहाँ पर हंटिंग और आपको फिशिंग मुख्य रूप से इस एरिया में होते हैं। इकोनॉमिक एक्टिविटी यहाँ पर है। आपको बता देते हैं पुस्टाज के एरिया में आपको एक बहुत अच्छी चीज़ें होती है, वह बीट जो होता है वो बीट आपको का प्रोडक्शन होता है, जिससे बीट के प्रोडक्शन से शुगर बनता है और वहाँ पर चुकंदर का ही चुकंदर से ही चीनी बनाया जाता है, जबकि भारत में मुख्य रूप से शुगर केन से चीनी बनता है, शुगर बनता है। लेकिन आपको यहाँ पर इटली में आपको यहाँ पर आप यह जो क्षेत्र है हंगरी है, ये सब क्षेत्रों में बीट से, चुकंदर से आपको चीनी बनाए जाते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ नेक्स्ट वेल्ड है जो यहाँ पर आप देख रहे हैं, वेल्ड है और वेल्ड स्टेपी का ही स्टेपी है। स्टेपी ग्रासलैंड को यहाँ पर साउथ अफ्रीका में वेल्ड कहा जाता है, जहाँ पर मेज फार्मिंग होता है, मेज का प्रोडक्शन होता है, सीप एंड कैटल रेयरिंग भी खूब यहाँ पर होते हैं। तो इसको आप ध्यान रखेंगे। मैं फिर से एक बार मैप पर आपको बता दे रहा हूँ जिससे आप लोगों को ध्यान में आ जाएगा। यह आपको मैंने दो बातें बार बार कहना चाह रहा हूँ कि यह जो आपका ट्रॉपिकल एंड टेम्परेट में सबसे पहला लोकेशन को आप समझ लेंगे। यह लोकेशन क्या है? इक्वेटर। यह इक्वेटर है। यह रेड लाइन जो आपको देख रहे हैं इक्वेटर है, जो पूरे आपको धरती को दो भागों में बांटती है और यह 0 डिग्री में अवस्थित होता है, इक्वेटर कहते हैं। और इक्वेटर के आपको नॉर्थ एंड साउथ, तो आपका जिसको हम लोग आपको ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न कहते हैं, तो यह जो जिसको हम कर्क और मकर रेखा हिंदी में कहते हैं, तो ये 23.5 डिग्री नॉर्थ और 23.5 डिग्री साउथ से गुजरती है। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में इक्वेटर के नज़दीक पाए जाने वाले ग्रासलैंड को ट्रॉपिकल ग्रासलैंड कहते हैं, which is also called savanna grassland. और यह ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कर्क और मकर रेखा के जो 23.5 डिग्री नॉर्थ और 23.5 डिग्री साउथ से गुजरती है, उसके नॉर्दर्न एंड साउदर्न में मीन्स उससे उत्तर और दक्षिण में जो क्षेत्र है उसको हम टेम्परेट ग्रासलैंड कहते हैं। तो temperate grassland which is also called steppes. तो स्टेपी अगर पूछेगा तो आप ज़रूर कहेंगे कि टेम्परेट पूछ रहा है, सवाना कह रहे हैं तो ट्रॉपिकल क्षेत्र आप कहेंगे। तो मैं आपको कहना चाहता हूँ हम लोग के देश में, भारत में भी आपको सवाना ही टाइप का है, क्योंकि यह 23.5 डिग्री जो हमारे देश से गुजरती है, तो सवाना ही मुख्य रूप से हम लोगों का जो क्षेत्र है सवाना ही कहलाता है। तो मैं आपको बतला रहा हूं कि यह ध्यान में रखना पड़ेगा। अब आते हैं जो ब्लैक से हमने लिखा है, जो इक्वेटर के नज़दीक में है और ब्लैक डॉटेड या ब्लैक से लिखे हैं, वह ट्रॉपिकल का ग्रासलैंड है, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड कहलाएगा। और जो ब्लू में मैंने लिखा है और जो दूरी बनाए हुए है, विशेष करके इक्वेटर से काफ़ी दूर है, आंतरिक क्षेत्रों में है, कंटिनेंट के आंतरिक क्षेत्रों में है, तो उसको हम लोग कहते हैं टेम्परेट या स्टेपी कहते हैं। तो आप देख रहे हैं इक्वेटर के नज़दीक है आपको लाउनेस है जो आपका सवाना टाइप का है या साउथ अमेरिका में है, जो आपका मैंने बताया था कि यह जो है कहाँ पाया जाता है, तो यह मुख्य रूप से आपको यह पाया जाता है आपको वेनेजुएला और कोलंबिया का क्षेत्र है। यह जो सेल्वास है जो मैक्सिको यह क्षेत्र है, मैक्सिको के साउदर्न पोर्शन में है, यह इक्वेटर के नज़दीक है यह दोनों। इसके बाद आपको ये भी नियर है, आपको कैम्पोस है और आपका सेराडोस है। तो यह दोनों जो है कैंप आपको मैंने बताया था कैम्पोस ब्राज़ील में है और यह आपको सेराडोस जो है ये भी ब्राज़ील के ही पोर्शन में आपको पाया जाता है। इसके बाद ग्रैंड चेको है, यह ग्रैंड चेको आपको भी आपका इक्वेटर के 23.5 डिग्री साउथ से के पहले ही है। तो ग्रैंड चेको में कई देश आ जाते हैं जिसमें ईस्टर्न बोलिविया है, वेस्टर्न आपको पराग्वे है, नॉर्दर्न अर्जेंटीना है और कुछ खास एक छोटा सा पोर्शन आपका आता है ब्राज़ीलियन स्टेट्स का। तो यह जो है आपका यहाँ Gran Chaco, dry Chaco, it is also called dry Chaco. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं यह आपका ग्रैंड चेको, कैम्पोस, सेराडोस और सेल्वास और llanos, these are called tropical grasslands which is also called as savanna, जिसको हम ट्रॉपिकल ग्रासलैंड कहते हैं, सवाना कहते हैं, इसको आप ध्यान रखेंगे। अब मैं आ रहा हूँ विशेष करके अब आ रहा हूँ हम टेम्परेट पर। टेम्परेट जो है आपको मैंने बताया है कि which is situated after आपको ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और as well as Tropic of Capricorn, means कर्क और मकर रेखा के नॉर्दर्न एंड साउदर्न मीन्स उत्तरी और दक्षिणी भाग में यह अवस्थित है। तो आप देख रहे हैं इक्वेटर यहाँ से है, तो इक्वेटर से काफ़ी दूर यह प्रेरी है, इसको हम स्टेपी भी कहते हैं। यह अमेरिका में आपको मुख्य रूप से पाया जाता है। अब हम आते हैं आपको यहाँ पर वेल्ड्स है जो साउथ अफ्रीका में प्रिटोरिया वगैरह क्षेत्रों में यह पाया जाता है। ये भी स्टेपीज है, लेकिन यहाँ पर locally it is also called velds या वेल्ड्स कहे जाते हैं। अब मैं आ रहा हूँ ऑस्ट्रेलिया में, जैसे आपका ये डाउन्स है जो हमने आपको बताए हैं, यहीं से नदी बहती है जो आपको मुर्रे आपको मुख्य रूप से आपको और जो क्षेत्र है वह आपका जो हमने आपको बताया ही था कि यह मुर्रे और डार्लिंग नदी है, यहाँ पर इसी तरह बहती है मुर्रे और डार्लिंग नदी के बगल में यह डाउन क्षेत्र है। और यहीं पर इसके साउदर्न पोर्शन में रेंज लैंड्स है, ये भी स्टेपीज है। और न्यूजीलैंड में कैंटरबरी ग्रासलैंड्स हैं जो मैरिनो सीप के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और यहाँ पर आपको रेंज लैंड्स भी न्यूजीलैंड में पाए जाते हैं। तो range lands which is also found in Australia as well as आप न्यूजीलैंड, तो यहाँ दोनों जगह यह पाए जाते हैं रेंज लैंड्स, तो इसको आप ध्यान रखेंगे। अब हम आ रहे हैं इधर, आपको खास करके आपको बतला रहे हैं यूक्रेन से लेकर के आपको गोबी मरुस्थल डिजर्ट के बीच में यह पाए जाने वाले हैं, स्टेपीज है। यहाँ पर स्टेपी नाम से ही जाना जाता है जो टेम्परेट ग्रासलैंड है। और यहाँ पर हंगरी जो है, पुस्ताज जो है, यह हंगरी में पाया जाता है। तो और इधर मैं आपको बतला रहा हूँ नॉर्दर्न अमेरिका में नॉर्दर्न अमेरिका कंटिनेंट हुआ और यहाँ पर यूएसए का यह क्षेत्र है और यह यूएसए के क्षेत्र में यह प्रेरी पाया जाता है, जो यहाँ के स्टेपी को लोकल नेम से प्रेरी के रूप से जाना जाता है। यह जो है वर्ल्ड को सबसे अधिक व्हीट प्रोडक्शन करता है, जिसके चलते यह क्षेत्र जो है सो आपको हमने बताया है bread basket of the world कहा जाता है। तो इसको आप ध्यान रखेंगे। इतनी बातें आपको ध्यान रखने से आपको क्या होगा, कोई भी प्रश्न आपके आएंगे तो वह सॉल्व हो जाएंगे। मैं अब आपको बतलाना चाह रहा हूं विशेष करके इसके डिफरेंसेस क्या है। What is the difference in between tropical and temperate grasslands, means temperate and tropical grasslands के जो डिफरेंस है, जो आपको अंतर है, उसको जान जाएंगे तो और भी समझने में आसानी होगी। लोकेशन मैंने आपको बतलाया है कि क्लोज टू the equator है। यह जो है आपका ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स जो हैं सो इक्वेटर के आसपास है, 23.5 डिग्री नॉर्थ और 23.5 डिग्री साउथ, जिसको ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न कहते हैं, कर्क और मकर रेखा कहते हैं, इसी के बीच में यह पाए जाते हैं। तो यह इक्वेटर के बहुत करीब है, इसको ध्यान रखिएगा। वैसे यह बहुत हार्ड एंड फास्ट नहीं है, लेकिन यह आप समझ लीजिए कि 10 से 20 डिग्री नॉर्थ एंड साउथ, इसको ध्यान रखेंगे। और यह जो है आपको इक्वेटर से काफ़ी दूर है, 40 डिग्री से लेके 55 डिग्री नॉर्थ एंड साउथ यह सिचुएटेड है।
It is also lie in the interior of the continent. यह भीतरी भागों में, कंटिनेंट के भीतरी भागों में मुख्य रूप से पाया जाता है, इसको आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट मैं आपको बता रहा हूँ रेनफॉल की बात कर रहा हूँ। रेनफॉल जो है सो आप जान रहे हैं इक्वेटर पर क्या होता है, इक्वेटर पर सूरज की किरणें जो है सो एकदम वर्टिकली अवस्थित होती है, जिसके चलते आपको क्या होता है, मान लीजिए यह इक्वेटर है तो सूरज की किरणें यहाँ पर डायरेक्ट पड़ती है, तो सूरज की किरणें जो डायरेक्ट पड़ती है तो इससे क्या होता है कि आपको वहाँ पर बहुत वहाँ पर आप देख रहे हैं या अटलांटिक महासागर है या इंडियन ओशन है, इधर पैसिफिक है, इधर भी पैसिफिक है, तो आप समझ रहे हैं यहाँ पर इवोपरेशन बहुत होता है ओशन से, और इवोपरेशन ऊपर जा कर के क्या होगा, कंडेंसेशन हो जाएगा, संघनन हो जाएगा, और संघनन हो जाने के बाद जब एक दूसरे वेपर मिलेंगे तो वह जो है भारी हो जाएंगे, और भारी हो जाएंगे तो भारी वर्षा कराएंगे। तो यहाँ पर इक्वेटर के क्षेत्रों में बहुत भारी वर्षा होती है, तो इसीलिए आपको ट्रॉपिकल में 50 सेंटीमीटर से लेकर के 130 सेंटीमीटर होती है, but here temperate grassland 25 centimetre to 75 centimetre होती है। यहाँ पर वर्षा की कमी होती है। आपको बता देते हैं यहाँ पर सीजन जो है, यहाँ पर हॉट जो सीजन है, क्योंकि यहाँ गर्मी काफ़ी होती है, hot season, hot all over the year followed by dry and wet. Actually क्या है कि सालों भर यहाँ गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन हॉट के बाद वेट होता है, वेट मीन्स वर्षा के कारण यहाँ वेट होता है वर्षा काल के कारण। और लेकिन यहाँ पर क्या होता है, हॉट समर्स होते हैं, समर्स हॉट होते हैं, लेकिन कोल्ड विंटर्स होते हैं, विंटर्स जो होते हैं ठंडे होते हैं। जस्ट दोनों जो होता है एक्सट्रीम पर होते हैं, हॉट भी एक्सट्रीम पर और कोल्ड भी एक्सट्रीम पर। तो यह जो होता है टेम्परेट की खासियत है। अब मैं आता हूँ, आपका जो चर्चा कर रहा हूँ सीजन हो गया, सॉइल पर आ रहा हूँ। सॉइल जो होता है यह ट्रॉपिकल ग्रासलैंड में क्या है कि वर्षा के कारण कुछ पेड़ और जंगल उग जाते हैं, यह बात सही है। ग्रासेस भी बहुत उग जाते हैं, यह बात सही है, लंबे लंबे होते हैं। लेकिन यहाँ पर सॉइल जो होता है, सॉइल की फर्टिलिटी यहाँ पर ट्रॉपिकल क्षेत्रों में कमज़ोर होती है, लेकिन यही जो टेम्परेट क्षेत्र है वहाँ पर सॉइल की फर्टिलिटी जो है, सॉइल की क्वालिटी है बहुत अच्छी होती है। इसीलिए यहाँ पर इसको ग्रैनरीज कहा भी जाता है, world granaries, basket of world granaries कहा भी जाता है, क्योंकि कल्टीवेशन बहुत होते हैं, व्हीट प्रोडक्शन, मेज प्रोडक्शन, ये सब काफ़ी मात्रा में होते हैं। तो नेक्स्ट है मीन मंथली टेम्परेचर है, यहाँ पर एट या एबव 64 डिग्री फ़ारेनहाइट होते हैं ट्रॉपिकल में, जबकि यहाँ पर आपको मैंने बताया है कि समर हॉट होते हैं 18 से 20, 18 टू 20 डिग्री सी होते हैं, लेकिन विंटर बहुत कोल्ड होते हैं। यह आप जान ही रहे हैं, इधर से आप जो है नॉर्थ बढ़ेंगे ठंडी बढ़ेगी। नेक्स्ट है आपका प्लांट है, यहाँ पर स्वाभाविक है ट्रॉपिकल में बड़े बड़े प्लांट्स होंगे, यूकलिप्टस के, गम के, आपको यह सब है आपको पाए जाते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको जानते हैं ग्रासलैंड, ऐसे ग्रासलैंड है which doesn't have trees, इसीलिए इसको ट्रीलेस कहा जाता है। दो चार ऐसे ही बिखरे रहते हैं, लेकिन मुख्य रूप से यह जो क्षेत्र है it doesn't have trees, तो ट्रीलेस कहा जाता है। नेक्स्ट हम आते हैं एनिमल में। यहाँ पर एनिमल जो है एलिफेंट मुख्य रूप से, चीता, सर्वल, हाइना जो है ये जेब्रा, और जो है आपको लायन, टाइगर, आपको ये सब आपको पाए जाते हैं। लेकिन यहाँ पर जो पाए जाते हैं वह आपको horse, wild ass, antelopes and kangaroo पाए जाते हैं, इसको ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट है आपका बर्ड है, यहाँ पर vulture, sparrow, weaver, great Indian bustard पाए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर जो है टेम्परेट में आपको ऑस्ट्रिच पाए जाते हैं। अब ग्रास की बात करते हैं तो ग्रास यहाँ पर जो होते हैं खास करके यह इक्वेटर वाला जो क्षेत्र है आपका, इसीलिए ट्रॉपिकल कहा ही जाता है क्योंकि हेवी रेनफॉल होता है। तो grasses are generally 3 metre in height, वह जो होता है 3 मीटर हाइट के ग्रासेज होते हैं, बड़े लंबे लंबे ग्रासेज होते हैं। इसीलिए यहाँ के ग्रासेज में सबसे महत्वपूर्ण ग्रासेज है आपको एलिफेंट ग्रासेज, क्योंकि इसका नाम ही है एलिफेंट ग्रासेज, क्योंकि बहुत हाइट में होते हैं पहली बात, और एलिफेंट भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, हाथी बहुत पाए जाते हैं, इसको हाथी घास कहा भी जाता है और यह हाथी का सबसे फेवरेट भोजन है, इसको ध्यान रखिएगा क्योंकि वर्षा के कारण लंबे हो जाते हैं। लेकिन it doesn't have nutritive quality, इसमें बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशियस मटेरियल्स कम होते हैं और आपको it doesn't have juicy, ठीक है ना, तो यह बहुत जूसी नहीं होते हैं यहाँ के ग्रासेज में, और कोर्स होते हैं, स्पाइकी होते हैं और नाइदर जूसी और not nutritive होते हैं ट्रॉपिकल ग्रास जो होते हैं। तो इस यहाँ के ग्रासेज को एलिफेंट ग्रासेज कहते हैं। और यहाँ के जो ग्रासेज है, टेम्परेट ग्रासलैंड है, वह शॉर्ट होते हैं, सॉफ्ट होते हैं, जूसी भी होते हैं, न्यूट्रिटिव होती है। इस ग्रासेस को बुफेलो ग्रासेस कहते हैं। तो यह ध्यान आप रखेंगे, इसकी क्वालिटी के आधार पर जो है ग्रासेस का यहाँ जो होता है बहुत शॉर्ट होते हैं, यहाँ पर जो होते हैं बहुत लॉन्ग होते हैं। लेकिन आपको बता देते हैं ट्रॉपिकल क्षेत्रों में, मैं बार बार यह कहना चाहूँगा, यह बहुत बार आता है, big game country, it contains herbivore, जो आपको घास खाने वाले जानवर हैं। It also contains carnivore, इसीलिए it is called big game country. तो इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। आपको ज्योग्राफिकल जो इसका डिस्ट्रीब्यूशन था, इसकी टाइप्स था, उस सबको हमने मैप के आधार पर बता दिया हूँ। जय हिंद, जय भारत।